Class eighth chapter number five जिसका नाम है Education and Social System during the British Rule part three. Part three में आज का टॉपिक है Mahatma Gandhi thought of education. Along with the freedom struggle, Mahatma Gandhi played a important role in education. Mahatma Gandhi ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया था फ्रीडम स्ट्रगल में, और उनका जो एजुकेशन प्लान है वो पॉपुलर हुआ था वर्धा शिक्षण योजना से, जो 1936 में बना था। उन्होंने एक एजुकेशन कमेटी फॉर्म किया था जिसके अंडर लीडरशिप थे डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन, और अकॉर्डिंग टू हिम, उनके हिसाब से there is no beginning of end और लिटरेसी। उनके हिसाब से इसका कोई बिगनिंग, इसका कोई शुरुआत और इसका कोई अंत नहीं लिटरेसी का। रेदर ये एक टूल से एक हथियार है जो वुमेन और मैन की मदद करता है। Literacy is not a self learning, literacy कोई सेल्फ लर्निंग नहीं है। Gandhi ji try to sustain the Indian education system by implementing educational ideas. Gandhi ji ने कोशिश किया था सस्टेन करने का इंडियन एजुकेशन सिस्टम जो इम्प्लीमेंटिंग है एजुकेशनल आइडियाज़, जैसे नई तालीम, बुनियाद, बुनियादी शिक्षण, वर्धा शिक्षण योजना, basic education, skill based on vocational education, जो अगेंस्ट वेस्टर्न एजुकेशन से स्टार्ट हुआ है। नाउ अब आता है 28 page number. Gandhi ji believe that the prevailing education system had failed to the shape the life of the student and provide him employment. Gandhi ji का ऐसा बिलीव था, गांधी जी का ऐसा मानना था कि प्रीवेलिंग एजुकेशन सिस्टम जो था उसका जो शेप था, उसका लाइफ का जो शेप था वो फेल हो गया था फॉर स्टूडेंट और प्रोवाइड उनको, उनको एन एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता था। He was of a opinion that basic education should be self sufficient and vocational. According to him, उनके हिसाब से the circular, the curriculum of primary education should be for 7 year in which the student should be taught various subject and skill respectively. उनके हिसाब से उनका मानना ऐसा था कि प्राइमरी एजुकेशन जो है वो 7 साल तक देना चाहिए, जिससे उनको हर सब्जेक्ट के बारे में, उनका सब्जेक्ट और उनके स्किल्स रिस्पेक्टिव उनको बता दिया जाए और उनके बारे में समझाया जाए। तो he was an advocate of imparting primary education in mother tongue. और उनको जो उनकी जो पढ़ाई हो रही थी, उनको जो प्राइमरी एजुकेशन था उनको उनके मदर टंग यानी उनको उनके भाषा में ही समझाया जाए। ही एडवोकेट स्किल लाइक, वो एडवोकेट स्किल के भी बारे में मानते हैं, जैसे handicraft, carpentry, blacksmith, weaving, spinning for to student. वो ऐसा भी मानते थे कि बच्चों को स्किल के बारे में भी पढ़ाया जाए, जैसे हैंडीक्राफ्ट, हाथ से कुछ बनाना सिखाया जाए, कारपेंटरी का कुछ, कारपेंटरी कुछ थोड़ा बहुत कारपेंटरी का बताया जाए, ब्लैक स्मिथ यानी लोहा लक्कड़ जो बनाते हैं उसका थोड़ा बहुत बनाया जाए, वीविंग यानी वीविंग और स्पिनिंग का मतलब होता है जो कपड़े बुनते हैं उसको वीविंग और स्पिनिंग कहते हैं, तो उनके बारे में थोड़ा बताएं। यानी उनको, उनका मानना ऐसा था गांधी जी का कि वो थोड़ा स्किल के बारे में, बेसिक स्किल, एडवोकेट स्किल के बारे में उनको थोड़ा बहुत बताया जाए, जिससे उनको नॉलेज हो जाएगा। और 1937 एडी में स्कूल वेर इस्टेब्लिश, 1937 में स्कूल जो है इस्टेब्लिश हुआ अकॉर्डिंग टू हिज आइडियाज़, उनके आइडियाज़ के थ्रू।
आप लोग को बता दिया जाए कि पहले की जो पढ़ाई होती थी, पहले का जो स्टडी होता था, वो अब, अब से भी बहुत अच्छी स्टडी होती थी। पहले की स्टडी बहुत बेसिक थी, बहुत अच्छी थी। Establish according to his ideas, और उनके आइडियाज़ के दौरान, उनके थॉट, उनके विचारों के दौरान ही पहले जो स्कूल बनी। Of the provinces of the India, हमारे भारत में, अलॉन्ग विथ फ्रीडम स्ट्रगल, जब आज़ादी का लड़ाई जब चल रहा था तो महात्मा गांधी ने इस्टाब्लिश किया था गुजरात विद्यापीठ। अहमदाबाद में उन्होंने गुजरात विद्यापीठ स्टैब्लिश किया था अहमदाबाद में 1920 एडी में, ठीक है। टेकिंग इंस्पिरेशन फ्रॉम हिम, उनसे इंस्पायर होकर जामिया मिलिया इस्लामिक ने एक यूनिवर्सिटी बनाई, अ, दिल्ली और अलीगढ़ में। दिल्ली और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी वेंट इस्टाब्लिश जिन्होंने, अ, वहाँ पर उन्होंने बनाया था। Many of Gandhi ji grass root activist get up various ashram and campaign to educate student. Gandhi ji ने, अ, ग्रास रूट एक्टिविस्ट बनाए थे आश्रम और कैंपेन, जिससे वो बच्चों को पढ़ा सके। ठक्कर, ठक्कर बापा, जुगात्रम दवे, पूर्णि, अ, पूर्णिमा बहन, पकवासा, ये सारे जो है वो मेन थे इनमें से। अब आते हैं आप लोग का, ये हम लोगों ने क्या पढ़ा, गांधी जी के थॉट के बारे में, गांधी जी के एजुकेशन के बारे में जो सोच है उनके बारे में। अब हम करेंगे रविंद्रनाथ टैगोर का जो सोच है पढ़ाई के बारे में उसका। तो रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर को आप जानते ही होंगे, वो एक कवि थे जिन्होंने जनगण मन लिखा था हमारे भारत के लिए। तो रविंद्रनाथ टैगोर को कविवर और गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता था, जिन्होंने कोशिश की थी इस्टाब्लिश करने के लिए एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बंगाल में, और उनके आइडियाज़ के बेस पे, यानी कि उनका जो मत था, उनके जो वो जो सोच रहे थे उनके आइडियाज़ के बेस पे वो बंगाल में एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोलना चाहते थे, इस्टाब्लिश करना चाहते थे। He was an ardent worshipper of nature. वो नेचर के अर्डेंट वर्शिपर थे, यानी उनको नेचर बहुत अच्छा लगता था। He believe the student must have the knowledge of Indian ideology and its cultural element. वो ऐसा मानते थे कि स्टूडेंट जो है, बच्चे जो है, वो अपने आसपास के नॉलेज और अपने आसपास का कल्चर देख के सीखते हैं। He was an advocate of, uh, nature. वो नेचर के एडवोकेट थे। Education knowledge can be obtained only in the close proximity of nature. बच्चों को एजुकेशन, उनको नॉलेज उनके नेचर से भी मिलता है। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके हिसाब से education should be able to develop the child creativity. उनके हिसाब से नेचर जो था वो एजुकेशन में डेवलप करता था जिससे चाइल्ड क्रिएटिविटी बन सके। He believe that the child should be free from the rigorous discipline of education. वो उनका ऐसा मानना था कि बच्चे जो है वो फ्री रहे रिजरस और डिसिप्लिन ऑफ एजुकेशन से। The education system should develop child imagination and curiosity.
Education system जो है वो चाइल्ड के मतलब बच्चे की इमेजिनेशन, उनकी जो याद शक्ति और उनकी क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी का मतलब होता है इच्छा शक्ति, ये उनकी डेवलप होनी चाहिए। He advocate the children should be encouraged to learn different, उनको अलग-अलग चीज़ों में, अलग-अलग पार्ट में, अलग-अलग चीज़ों उनको सीखने की रुचि होनी चाहिए, जैसे आर्ट्स, म्यूजिक, एक्टिंग, ये सब, और या फिर पेंटिंग। ही स्ट्रांगली बिलीव्ड, वो स्ट्रांगली बिलीव करते थे कि that the children learn moral values and spiritual. He also believe that a teacher should have be the ability to develop the child physiological. वो ऐसा मानते थे कि टीचर के पास इतनी क्षमता होनी चाहिए कि वो चिल्ड्रन, बच्चे का फिजियोलॉजिकल यानी उनका माइंड तेज कर सके, उनके माइंड एबिलिटी उनका बना सके। By establishing the Shanti Niketan, Shanti Niketan establish करने के बाद इंस्टीट्यूट इन 1901 एडी में शांति निकेतन इस्टेब्लिश हुआ। उन्होंने एजुकेशन बेस्ड पे उनके थॉट्स जो थे, उनकी जो सोच थी, उसके हिसाब से उन्होंने एजुकेशन बेस्ड पे उन्होंने स्टार्ट किया 1901 में। The institution has given many scholars, इस इंस्टीट्यूशन में, इस पढ़ाई में उनको बहुत सारे स्कॉलरशिप देने चाहिए, uh, to the nation. Later on this was known as, और इस बाद में इसको हम लोग शांति निकेतन विश्व भारती यूनिवर्सिटी के नाम से जानने लगे। तो ये था आप लोग का रविंद्रनाथ टैगोर, अ, जिनको एजुकेशन के बारे में उनका जो थॉट था, उनका जो विचार था, उनके बारे में आप लोग को बताया गया था। अब आता है socio, social reforms during the British rule. क्या चेंजेस आए जब ब्रिटिश रूल था। At the time of English rule in India, जब इंग्लिश रूल, जब ब्रिटिशों का रूल, इंग्लिश रूल जब हमारे भारत में था, उस समय सम सोशल इविल और vices were prevalent. They were anti human and obstruct the development of individuals. This social evil mainly included child marriage, untouchability. ये जो सोशल इविल है वो ज़्यादा से ज़्यादा child marriage, untouchability, female infanticide, slavery, sati प्रथा, caste discrimination, prohibition of widow, widow मतलब विधवा, रीमैरिज, इलिटरेसी और सुपरस्टिशन, ये सारे जो है सोशल इविल्स है जो इनमें इंक्लूड होते हैं। कौन कौन से? चाइल्ड मैरिज, जब बच्चा चाइल्ड मैरिज में ही शादी होना, अनटचेबिलिटी, फीमेल इन्फेंटिसाइड, स्लेवरी यानी गुलामी, सती प्रथा, सती प्रथा यानी कि जो सती ने जो प्रथा की थी वो आप लोगों ने रामायण या फिर महाभारत देखा ही होगा। कास्ट डिस्क्रिमिनेशन, कास्ट में भेदभाव होना, prohibition of widow, widow remarriage, widow की रीमैरिज होना, लिटरेसी और superstition. In the nineteen century, nineteen century में some of the greatest reform campaign, nineteen century में कुछ ग्रेटेस्ट रिफॉर्म्स आए, कुछ ग्रेटेस्ट चेंजेस आए अगेंस्ट these social evils. इस सोशल इविल्स के बारे में हमारे भारत में most individuals thought institution. Nineteen century India is also known as the century of socio religious. Nineteen century को भारत में सोशियो रिलीजियस रिनेसेंस भी कहा जाता है। This reforms try to transform the Indian society from superstition and evil practice prevalent in the society. इसमें काफ़ी सारे चेंजेस आए थे, बहुत सारे बदलाव भी किए गए थे। तो देखते हैं Reform organisation and social reforms, reforms के और मतलब चेंजेस ऑर्गेनाइजेशन में और सोशल के बारे में रिफॉर्म्स यानी चेंजेस, ये हम लोग नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं में। जय हिंद, जय भारत।